Namaskar doston, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। राजनीति के जादूगर माने जाने वाले अशोक गहलोत राजस्थान विधानसभा में तो बाजी मार ली, लेकिन असली परीक्षा लोकसभा चुनाव में होगी। विधानसभा चुनाव में वसुंधरा राजे की सरकार को मात देना उतना मुश्किल नहीं था जितना लोकसभा में अब मोदी सरकार को मात देना है। क्या गहलोत का जादू मोदी की सुनामी के आगे टिक पाएगा? सट्टा बाजारों की बात करें तो लोकसभा में बीजेपी के खेमे में खुशी की लहर सी दौड़ रही है, यानी कि सट्टा बाजार बीजेपी को कांग्रेस से काफ़ी ज़्यादा सीटें दे रहा है। राहुल गांधी से अभी भी प्रधानमंत्री मोदी की राजस्थान में जो लोकप्रियता के मामले में है वो पीएम मोदी काफ़ी आगे हैं। राजनीति के जादूगर के लिए मिशन 25 आसान नहीं होगा, क्योंकि विधानसभा चुनाव में 100 सीट ही जीत पाई कांग्रेस, जबकि आकलन जो लगा रहे थे लोग वो 120 सीटों का था कि कांग्रेस विधानसभा में कम से कम 120 सीटों के आसपास जा सकेगी, लेकिन कांग्रेस निन्यानवे पर अटक गई। एक कुछ दिनों बाद सौ के आंकड़े को छू पाई। जादूगर के असली जादू का सामना अब होगा। मोदी की सुनामी के सामने कितना टिक पाता है गहलोत का जादू? जादू असर करता है या मोदी लहर में जादू छूमंतर हो जाता है? विधानसभा चुनाव में कांग्रेस किसान कर्ज माफी का हथियार बना के सत्ता में आ गई, लेकिन फिलहाल लोकसभा में उनके पास इतना बड़ा मुद्दा नहीं है जितना विधानसभा चुनाव में कांग्रेस के पास था। तो देखते हैं सुनामी वर्सेस जादू के टक्कर में, यानी कि राजस्थान की जो 25 सीटें हैं उनमें से बीजेपी कितनी लेती है और कांग्रेस कितनी लेती है। तो बहुत बहुत धन्यवाद, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।